Good morning students, yesterday we will learn about interior of the earth is inside and outside of the earth के बारे में हमने जाना था आज हम interior of the earth में, जैसे मैंने कल आप लोगों को बताया था कि inside पार्ट में, अर्थ को तीन पार्ट में डिवाइड के अगया है, crust, mental and pore में तो उसमें मैंने एक इग्जामपल भी दिया था, boiled egg का, कि boiled egg से हम आसानी से इन लिवर्स के नाम को याद रख सकते हैं, crust, mental and pore for आज हम crust के बारे में जानेंगे, upper most layer over the earth's surface is called crust, जो upper most layer होती है, जो upper most layer means ये वारी जो layer है, ये वारी जो layer है, ये हमारी कहनाती है, crust अब crust जो layer है, it is the thinest of all the layers, सारी layers में सबसे thin layer है, सबसे पतली layer है, about 35 km on the continental masses, continental masses में वो 35 km तक है, only 5 km on the oceanic crust और ocean, जहां oceanic area है, वहाँ पर वो 5 km तक है, अब हम इस example को एक diagram से समझेंगे, जैसा कि ये diagram मैंने बना रखा है, इस diagram में यहाँ पर आप देख रहे होंगे, ये वारा लिख है, continental crust, ये जो पूरा continental crust है, जहां पर हम खड़े वे हैं, ठीक है? जिस surface area पर हम खड़े वे हैं, वो continental crust है, and second is oceanic crust, current ने oceanic crust, ये वाला जो पार्ट है, अब ओशनिक crust हम किसे कहेंगे? अब आप बोलोगी, वहाँ पर तो पानी बहरा रहता है, वहाँ पर crust कैसे हो गई? लेकिन उस पानी के नीचे भी, कोई तो surface होगा, जहां पर हमारे पैट केंगे, तो वो हमारा oceanic crust कहलाएगा, ठीक, तो ये वाला जो पार्ट है, ये oceanic crust कहलाता है, clear है, पूरे उस पे sand inventory, deposition, और lithosphere, इनसे को ध्यान में निपना है, सिर्फ दो चीजों को ध्यान में रखना है, एक तो continental crust and oceanic crust, ठीक है? अब हम इसको और easily समझने एक लिए इस diagram को स continental crust, continental crust and oceanic crust, continental crust अगर हम इसको और deeply समझें, तो ये वाला जो पार्ट है, ये आपका continental crust है, जो बहुत sedimental rocks होती है, उसमें बीच बीच में बहुत जादा space होता है, और ये बहुत फूलावा फैला हुआ होता है, ठीक है, इसने 35 km है, और जो oceanic crust है, यानि कि ये वाला जो पार् crust ये 5 km तक है, क्योंकि ये जो बना हुआ है, ये बहुत जादा है, बहुत जादा है, जैसे ये silica और magnesium से बना हुआ है, बहुत जादा है होता है, इसलिए ये 5 km है, अब हम इसे किन-किन चीजों से, मिट्टी से बना हुआ है, तो ये बारे में हम जानेंगे, जैसे कि अगर हम जैसे continental crust के बारे हम बात करें, तो जैसे मैंने बता है दा, silica और alumonia, alumonia से बना हुआ है, तो इसका जो अगर हम नाम देखें तो si plus al, si मतलब silica और al मतलब alumonia, तो इसको हम cr के नाम से भी जानेंगे, short form में cr, ठीक है, और अगर हम oceanic crust के बात करें, तो ये silica और magnesium से बनी जैसे हम si plus ma, यानि कि सीमा के नाम से भी जानते हैं, इसका मतलब जो uppermost layer है, जो crust कहलाती है, वो si al, यानि कि continental crust कहलाती है, और जो सीमा है, वो oceanic crust कहलाती है, इस तरीके से आज हम नहीं जाना, कर हम इसके mental layer के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे,